कांग्रेस नेता और संसद में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी अमेरिका दौरे से वतन वापसी लौट आए हैं। राहुल गांधी जैसे ही दिल्ली के एयरपोर्ट पर पहुंचे तो एयरपोर्ट पर सुरक्षा के जबरदस्त इंतजाम देखने को मिले। अब राहुल गांधी सिर्फ सांसद ही नहीं, नेता प्रतिपक्ष भी हैं, इसलिए उनकी सुरक्षा का खास ध्यान भी रखा जा रहा है। और इस वजह से जब राहुल गांधी एयरपोर्ट पर थे तो उनका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ और इसकी चर्चा भी खूब होने लगी। साथ में विशेष सुरक्षा कर्मियों के अलावा पुलिस अधिकारी नजर आए और सामने मुस्तैद खड़े दिखे सीआरपीएफ के कमांडो। एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही राहुल गांधी सीधे गाड़ी में बैठकर निकल गए। 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद राहुल का कद, पद और फिर सुरक्षा सब कुछ बढ़ गया है। इतना ही नहीं, उनकी छवि और तेवर में भी ये बदलाव नजर आ रहे हैं। राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष होने के बाद leader of opposition in parliament act उन्नीस सौ सतासी के मुताबिक नेता प्रतिपक्ष के अधिकार और सुविधाएं ठीक वैसे ही होती है जो एक कैबिनेट मंत्री के होते हैं। कैबिनेट मंत्री की तरह ही सचिवालय में एक दफ्तर होता है और कैबिनेट मंत्री के रैंक के मुताबिक हाई लेवल सिक्योरिटी और वेतन में भी बढ़ोतरी हो गई है। वो जेड प्लस सिक्योरिटी में रहते हैं। Z plus security SPG cover के बाद सबसे हाई लेवल की सुरक्षा होती है। इसमें सीआरपीएफ कमांडो के साथ विशेष सुरक्षाकर्मी शामिल होते हैं। इसके अलावा अगर खुफिया विभाग और खुफिया सूचनाओं के आधार पर जरूरत पड़ी तो वीवीआईपी लेवल के नेता को एनएसजी कमांडो के रूप में अतिरिक्त सुरक्षा भी दी जाती है। सुरक्षा कवर में बुलेट प्रूफ गाड़ियां और तीन शिफ्ट में स्क्वाड भी उपलब्ध होते हैं। वहीं हाल ही में सामने आई जानकारी के मुताबिक ये बात भी सामने आई कि राहुल गांधी को वेतन भी बढ़कर मिल रहा है। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया था और इस पोस्ट में उन्होंने लिखा था कि मैंने एक महीने की सैलरी दो लाख तीस हजार रुपए वायनाड में हुए भूस्खलन पीड़ितों के लिए दान कर दिए और इसका स्क्रीनशॉट भी उन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर किया। राहुल गांधी को बंगले के अलावा मुफ्त दवाई यात्रा, रेल, सरकारी गाड़ी और दूसरी सुविधाएं भी मिलती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि संसद की मुख्य समितियों में राहुल गांधी बतौर नेता प्रतिपक्ष के रूप में शामिल हो सकते हैं और उनके पास यह अधिकार होगा कि वो सरकार के कामकाज की लगातार समीक्षा करते रहें। गांधी परिवार को तीसरी बार ये पद मिला है। गांधी परिवार से सोनिया गांधी विपक्ष की नेता रह चुकी हैं। उन्होंने 13 अक्टूबर 1999 से 6 फरवरी 2004 तक नेता प्रतिपक्ष को जिम्मेदारी निभाई है। इसके अलावा राजीव गांधी 18 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 24 दिसंबर 1990 तक नेता विपक्ष रह चुके हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि 10 साल बाद इस बार कांग्रेस को नेता विपक्ष का पद मिल पाया है, क्योंकि 2014 और 2019 में कांग्रेस के पास इतने सांसद नहीं थे कि वो नेता विपक्ष का पद पाते। क्योंकि नियम यह भी कहता है कि कम से कम कुल संख्या 10% सांसद आपकी पार्टी के पास होने चाहिए। इस बार 99 सांसद वाली कांग्रेस इस पैमाने पर पहुंची और इस वजह से 10 साल बाद नेता विपक्ष का पद कांग्रेस ले सकी।
जहां राहुल गांधी का नाम नेता विपक्ष की तरह से ही तय किया गया। अमेरिका से लौटने के बाद राहुल गांधी के सामने राज्यों के चुनाव हैं और एक तरफ जहां हरियाणा का विधानसभा चुनाव है तो वहीं दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर का भी चुनाव है। ऐसे में देखना यह होगा कि राहुल गांधी अमेरिका से लौटे हैं तो दोनों विधानसभा चुनाव में कितने दमदार भाषण देते हैं। और इस बार हरियाणा के सभी 90 सीटों के लिए एक ही चरण में मतदान होगा। 5 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे और चुनाव के नतीजे 8 अक्टूबर को। और मतगणना के साथ ये भी होगा कि दूसरे अगर राज्यों को देखें तो जम्मू कश्मीर में 90 विधानसभा सीटें हैं, 3 फेज में चुनाव होने हैं। पहले चरण में 18 सितंबर, दूसरे फेज में 25 सितंबर और तीसरे चरण का चुनाव 1 अक्टूबर को होगा, जबकि मतगणना दोनों राज्यों के साथ ही 8 अक्टूबर को आएंगे। फिलहाल आप देखते रहिए News Tak.